पुठे एए पुठे कल से तु भूलोक में तपस्या नहीं करेगा यम लोक में करेगा कहा है बे तू तूने मेरी जिन्दगी से खिलवाड किया है एए तू तो गया मेरे हातों से मरेगा तू मुझे चीट करेगा क्या सब मर्द ऐसे ही होते हैं इसका नाम सिद्धू है और ये है हासनी बच्पन में हुए एक हादसे की वज़े से ये लड़कियों से नफरत करता है और इसे लड़कों से नफरत है अब इन दोनों के बीच में भी एक कहानी है जिसे जानने के लिए इनके ई-ई-ई कहानी को आ-ा से शुरू करते हैं नफरत करते हैं में देख दूसे मार रहे ऑड़े कि छक्रते पड़ चलते हैं। इसने बूट बूट बुलाया तो भूतों को बुरा मानना चाहिए तुमकिन बुरा मान रही हो यह क्या कह रहे हो तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आती तुम्हें लड़कियों को रुलाने में इस तरह मज़ा आता है क्या लड़कियां कहां पर हैं देखने ही रही तुम्हारा यह अवतार देखकर कोई तुम्हें लड़कियां कहेगा क्या ये लेटेस सब्सक्राइब करें भार बारे में की जरुवक नहीं है राशन कार की वाईयाद फोटो की तरह तुमारे बेस का फेशन से कोई सम्बंद नहीं है क्यों सही काल वाईम कजा थाभिया कर दो किस दूदि भूरा वो सुन्नेका झाल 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 में की हम एक पाहल कि एब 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 एप söz को एब सक एब एब एल भालत हुग है कि एब एब ए एब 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 लग झाल कर दिया भाई तुम तो भूद को कंट्रोल चोड़ दे भाई तुझे इस कॉलनी में होना चाहिए था इस तुझे तो अन्दॉट वेट आशो देम अरे वह तो रिवर साहिए इसे रोड समझ के रखा या रन्वे कैसे भागाता है यह तो लेडिस है लेडिस है मेरी तो बच्पन से इंसे दुश्मनी है गाड़ी से नीचे उतार वाट नॉंसेंस तूने किया और नॉंसेंस हमें बोल रहे हैं अपनी आंके सि है किया मिस्टर आप सेवन युश्मनी इस पर आप समझ में आ रहा है कितने लोगों को ठोकने के बाद एसा एक्स्पिरियंस आया होगा इज़त से हम सब को सॉरी बोल अब लो नो नेवर यह यह पर नहीं बोलेगी है अरे क्या हुआ तुम्ही इडियुट्स नहीं बोलेग मैं इसे काहां हुआ कितना ठूसेगा आँसन कर ले रोज शाम को मैं और मिरे दोस्त बहुत शारे आसन करते हैं पता है क्या काहां पर मुझे पता ही था शाम होते ही तुम्हारे जनरेशन के सारे लड़के बार में बीयर पिएंगे सेलफोन और कम्पूटर में घुसे रहेंगे तुम 25 के नहीं होते हो लेकिन तुम्हारी कमर जो है बिना काम के कमरा बन जाती है ऑफिस के लिए लेट हो रहा है जल्दी लेकर हम सब बैचलर सी है ना कोई भी लड़की मुझे आकर शितना कर पा है इसका आपको थ्यान रखना है भगवान में भी औरत मर्द का भीदभाव रखता है पागल हो गया चल आजा खाना खाले बेवकुस तहीं का मा ऑलिम्पिक्स में अगर डोसे के प्रतियों गीता रखी ज दोनों मुझे परेशान करते हैं जये माहेश्मती जये सिवगामी अब भी शुरू नहीं होई जये कटपा इसकी तो हट जब तक तेरा पाउं इस पर ना पड़े ये शुरू ही नहीं होती तो सुबा सुबा क्यू गंदगी फैला रहा है पनोती कही का रहे सिद्दू वह ख तोटी सी कार खरीद लें तुझे तो ड्राइविंग आती है सुबा सुबा भास की तरह रोज दोते रहते हो आगे पीछे बस हां सही कहा महीने में एक बार चल जाए काफी है कार के बारे में बात कर रही हूं ड्राइविंग तो आती नहीं पर लाइसेंस चाहिए अंदर च जी की बेटी बचपन में यूएस जाके वहीं पर हायर स्टडीज पूरी करके हाल ही में इंडिया वापस आई है हमारे एंके जी की हेल्थ कंडिशन ठीक नहीं है इसने कंपनी की नई सीओ की तौर पर हासनी जी को उन्होंने अपाइंट किया हूं देखिए वह हमारे बीच कुल्क रॉक्त पाइंट की लुक्त अपिस तौरा क्व्पाइंट की तौरा कि अब एक है यूर्म को वब्साव ने को फैस्ट धर आंट की यूर्म में आप देखिए जिस अंदू कर दिखिए उप संद। हैंट इस था इन से नगर मैं या सब्सक्र ऑनी ठीक और ाय गिव सबसे पसंदी नहीं था अभी बताती हूं राओ जी मैं ब्रिंग दें टुम मैं चेंबर हमें जॉब से निकालने की बजाए परसनल चेंबर में क्यों बुलाया यार कहीं स्पेशल पंश्मेंट तो नहीं देने वाली है हमको अब डर मदे बेवकुफ एक बात के निंथी मैंने ओफिस में आते ही एक चीज नोटिस की है क्या हमारे इस ओफिस में एक भी एम्प्लोई को ड्रेस सेंस नहीं है अगर यूनिफर्म में नहीं आया या और टाइम नहीं आया यू गाइस विल बी आउट नाव गे आउट अगे चल बड़े निवाले खिला रहूं कि आप अपको समझते क्या है आपको लगते हैं कि मैं मर गया हूं उससे सीए ओ बना करके मेरी पूरी इश्जत उतार दी आपने कैसी बातें कर रहा है तूसे नहीं जानता वह बहुत पड़े लिखी आला सुनलिया मैंने आप कहते जा रहा है और मैं सुनता जा रहा हूं प अंदर जाओ जाओ अंदर जाओ उसके साथ रहेगी तु भी उसी के तिरह बन जाएगी चल जादी जब देखो तरह दादा जादा जादा कियो बड़ी जो साथी बोल रहा था सही है क्या तुने अपने बौस के साथ जगडा किया नहीं यार है हमारे जगडा करने के बाद वह बॉस बन गई कुछ भी को यार प्लग में उंगली डाल के चालो करो या चालो करके उंगली डालो बात तो एक है शौक तो लगेगा लेकिन हमें नहीं उसको लगेगा सबको शराप पिने के बाद चड़ती है और इसे देखो जूस पिने के कि हम पसंद नहीं है यूनिफॉर्म बड़ा आया यूनिफॉर्म पनने वाला या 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 यू दोट वर्य बाद इट ओके आल टेकर आप इट अ बोली राव जी दर रसल मैं आप से कुछ बात करनी थी इसली आया है किस बार में अब्ओं तुम्हें रावी मैनेज नहीं है किया शारी मैडम राओ जी किसी बीएक डेपार्टमेट के साथ टूर प्लैन करते थे तो इस बार कहां जाएंगे यह सोचकरके टेकनिकल डिपार्टमेंट बहुत ही हुच्चुक है मैं मैं इस समय इंसब की जरूरत है क्या मैं हार सल आपके पिताजी स्टाफ के साथ टूज आते थे इसलिए सब बहुत खुश रहते हैं ठीक है ठीक है वैसे कहा जाने की सोच रहे हैं आप लोग ऊटी कोड़ाई कनाल कुल्लू मनाली ऐसे तीन आप्शन हमारे सिद्धू ने रेडी करके रखें मैम ओ सिद्धू का प्ला जी जी बढ़िया बहुत बढ़िया मालिक है है अब है आओ बैटी आरती ले लो आपको पता है ना आई डून बिलीव इन गॉड ऐसा नहीं कहते बिटा क्यों भगवान को गुस्सा आ जाएगा क्या हम एक बात पूछती हूं बताएंगे अगर भगवान होता तो बच्पन मेही मेरी माँ मुझसे दूर क्यों चली जाती डाड भगवान बगवान कुछ भी नहीं होता और मुझे यकिन दिलाने की कोशिच मत कीचिए ओके भाई डाड ग्राइवा जी आता हो मैंडम क्यों इतना टैंशन में हो सब र्क लिया यार लेकिन फिल गया अरे तुपवह मेरे बदे तampa緊 यार बड़ा सिंपल है यह देखो यह मेरी अंडरवियर डेवन के लिए अब उल्टा कर दिया अब यह अरे भाई बस पहले उटी जाए गिया कोड़ाई कनल वह दोनों जेगे नहीं यार कुलू मना ली जाएंगे थंडी लगरी मतलब उटी आ गया गया तुमारी बक्वास ब चड़े हो देख रहा हूं और मुझे भी पता चला है ऐसे जाकर वापस आने के लिए इतना बैगेज जरूरी था क्या ऐसे नहीं कहते हैं औरतों को अधिकार देना ही नहीं चाहिए तुम्हें गुस्ता आ रहा है ना तो बॉस को गाली दो लेकिन हम औरतों को गाली मत दू कुछ नहीं बोल रहे हैं तो तुम कुछ भी क्या है कर दो बॉल रही है कि अभी सिद्धू को यहां मुलाएं अभी सिद्धू इद्रा और इस पकड में आ गया मुझे सबके सामने क्या से सॉरी कहलवाते हूं मैडम बुला रही है तुम्हें है टेक्टिकल हैडों इसलिए दिखावा कर रहे हो और इन सब के साथ मिस्विएव क्यों किया और तो के बार में कुछ भी अनाप्शना बख रहे थे मेरी गलती नहीं है मैडम इज़त से इन सबको सॉरी कहो मैं नहीं बोलूंगा सॉरी कहोगे या भी चॉप से रिजाइन करोगे अज़े से तुम बोल दो रहा है हम न में सनाए नहीं दिया सॉरी इस बार मुझे भी नहीं सनाए दिया सॉरी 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 अगर यह हरता दोबारा की ना तो सॉरी से माफी नहीं मिलेगी माइंड इट यह लड़कियों से नफ्रत करता है कहीं यह वैचा तो नहीं मैडम श्याद इसे लड़के पसंद हैं अच्छा किया अच्छा मज़ा चिकाया है सिद्धू सिद्धू सुने यार पैसे दूसी गुलाव सिद्धू सुना तुम सारी और तट जूटी हो मकार हो आलसी हो पेवफा हो घमंडी हो सब कि सब धोके बाज हो इस औरत जातने जनमी क्यों लिया पता नहीं लगता है मर्ज जाती का नाश करने के लिए पैदा हुई है धोका देने वाली गतार यह विर्थ की बातें करना बंद करो कौन है बै अच्छा खासा फ्लो जा रहा था बीच में डिस्टब किया नहीं रोकूंगा नहीं रोकूंगा खुद को मैं अगर सुन नहीं सकते तो कान बंद करो वैसे तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले एक स्त्री से जन्म लेकर उसी स्त्री के बारे में आपत्ती जनक बातें करते हो स्त्री का मतलब तुम्हें पता भी है वो इस स्रिष्टी को रचने वाली आदि शक्ती है रुक जाओ रुक जाओ मैं ये सब नहीं सुन सकता औरत इस स्रिष्टी की रचना करने वाली नहीं विनाश करने वाली है उसकी महानता नहीं जानते उसकी शक्ती को नहीं समझते इसलिए अज्ञानता की बात ही करते हो देखो, औरतों के बारे में मुझे इतना ग्यान देने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ये आपका सारा सेटप क्या है, ये गेटप किसलिए, तुम कहीं किसी ड्रामा कंपनी से भाग कर तो नहीं आये हो, इस जंगल में मूँ छुपा कर एक कोने में दुखी बैठे रहने का या तो लवर भाग गई होगी, या फिर बीवी भाग गई होगी, चुपरहमूर्ख, मेरा अपमान करता है, तू बातों से नहीं समझेगा, ये क्या मंत्रो चार, रोज टीवी चनल आउन करने पर, तुम्हारी तरह धोके बाद साधु ही दिखते हैं, तुम्हारे मंत्र किस महादेव, कानिकाए नमह, कपालिन्ये नमह, ये क्या, शाब्दे दिया क्या, डॉगी या फिर कैट बन जाओंगा, जाकर अपना काम करो भाई, मंत्रो चार, तू मेरे पास दुबारा आएगा, उस दिन का मुझे इंतजार रहेगा, मैं और तुम्हें ढूंडते हुए यह हाँगा, तो फिर वेट करो, तो आएगा, इसकी निजर, उसकी निजर, ओफिस वालों की निजर, सब की निजर उतर जाए, ठू ठू ठू, अरे ओ, खाना खाए बिना सोना मत, ठीक है, यह क्या, छोड़ो जन्तो, मुझे सर दर्द देने के लिए, सिर्फ यह बहुसी ऐसा सुचा था, बीच में यह बुठा भी आ गया, सोने के बाद सुभा सर ठीक हो जाएगा, सुभा सुभा ब्लाक कैट, पता नहीं आप क्या पनौती लगीगी, सुभा ब्लाक कैट का दर्शन, और अभी इनका दर्शन, पापा आपको कितनी बार बोला है, मेरा बातरूम इस्तेमाल मत कीजिए, अरे तो मैं क्या करूँ, नीचे तेरी बेहन ने हाउस फुल का बोर्ड लगा दिया है, क्या है इस बातरूम में, पिगले हुए साबून और टूटे हुए मक्यलावा, चल जा, आप ही ने तो सिखा था ना, कि कोई भी चीज पूरी तरह इस्तेमाल करो, और एक मैंना इस्तेमाल कर लेता हूँ, अलिव हैस की थरा खाते रहता है, सुनो, मेरा टिफिन तयार है ना, हाँ तयार है, मा मेरा लंच बाक्स रेडी है ना, इस बको और करना है, कोई मदद करने के लिए नहीं आएगा, इससे देखो, अगर ये शादी कर ले, तो इसकी चुब बीवी होगी, कम से कम वो तो मेरी मदद करेगी, लेकिन शादी की बात करते ये भड़क जाता है, मा, कितनी बार बताना पड़ेगा, हर बार आफिस जाने से पहले शादी की बात मत किया करो, अरे, अब मैंने क्या कहा तुससे, बात मत करो, हर रोज शादी की बात, या लड़की की बात, कि अपनी बहन को कॉलेज तक ड्रॉप करते हैं मगर इसने आज तक मच से एक बार नहीं पूछा शेह देखो सारे भाई अपनी बहन को इसलिए ड्रॉप करते हैं ताकि वो दूसरी लड़कियों पर लाइन मारे मेरा ऐसा कोई चांस नहीं है मुझे लड़कियों से नफरत ह पैदल चलिए जाओ ड्रॉप करूंगा तो पता कैसे चला लाला लाला ला अग्या कर दो इसका घमन्स चूर चूर हो गया होगा क्यों तुम लड़कियों पे गुस्ता करते हो दिखने में तू बहुत हैंसम और प्रॉब्लम क्या है तू मेरी प्रॉब्लम और इसी कैसे सु जगा दो आया बड़ा ही रोग सिद्धू तो मैं जब भी देखती हूं तो मैं तुम्हारी छूश भी गया है क्या हो गिस्जे कुछ समझ में नहीं हैं कर रही है कि अगित करने बात करने लाट चैना भी अगे दो ली लड़किया मन चाहेlement कर रही है देखा जाए तो बॉस में भी मुझे टार्गेट किया अच्छा तो बुढ़े यह सब तेरा किया कराया है लड़कियों से मुझे नफरत है उनके पास दिल नहीं होता है ऐसा बोला था अब उनके मन की बातें सुनने का श्राप मुझे दे दिया मेरे बारे में तुम मुझे यह जो श्राप दिया है इसको वर्दान में कैसे बदलूँगा मुझे अच्छे से पता है देखते रहना अच्छी सत्य है सुनो सित्व तुम्हें एंके जी अजन्टी बला रहे हैं हां क्यूं बुलाया होगा क्या हुआ आप इतनी टेंशन में क्यूं है धर्मा ग्रुप्स ने हमारे सारे पार्टनर्स को हाई परसेंटेज ओफर देखर घलत तरीके से अपनी तरफ खींच लिया है बेटी अपने पार्टनर्स के बिना हमारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना बहुत ही मुश्किल है अगर ऐसे ही रहा तो बहुत ही जल्द अपनी कंपणी को बंद करना पड़ेगा मैं कह रहा था कि इसे CEO नहीं बनाना चाहिए अब आप देख रहा ना अखर क्या हो रहा है मुझ पर छोड़ दीजे मैं समाल दोंगा इन सालों में जो तुमने किया वो काफी नहीं है अगर तुमने अच्छी तरह ध्यान दिया होता तो आज कंपणी की हालत ऐसी नहीं होती डाड डॉंट वारी पार्टनर्स को कंविंस करके सारे प्रोजेक्ट कंप्लीट करने की ज पहने दीजिए सर बेटी मेरी बात मांज़ा बेटी मैं और इसकी मदद लूँ आपको भी न एक बाहर के आदमी पर भरोसा है लेकिन अपने बेटी पर भरोसा नहीं है आपको मालिक परिशान मत होईए आप देखना वो सुधर जाएंगे उसके सुधरने की उमीद अब बिल्कुल नहीं है पिता जी कैसे है बेटा जब कंपनी प्रॉब्लम में है तो वो कैसे ठीक हो सकते हैं सही बात है मुझे यह बहुत बुरा लग रहा है पिता जी चल नहीं पा रहे हैं तो बहला कंपनी कैसे चलाएंगे देखिए किभी जी आप जब तकली में थे तो जिस कंपनी ने आप को सपोर्ट किया उसके बुरी वक्त में आप उसे चोड़ देंगे क्या इंसानित कहला ही तो मैं क्या करो बताईए अब उस धर्मा ने मुझे अच्छा प्रसेंटर जॉफर किया तो मैंने प्रॉमिस कर द सब का अपना स्वार्थ होता है अब प्रोफेशनल मेंटर काफी हो चुका है अगर कुछ परसनल मेंटर हो तो मुझे बताओ सुन लोंगा नहीं तो जा सकते हैं आंकल के जी प्लीज एक बाद सोच के तो देखिए मैं जाके बात करता हूँ प्लीज प्लीज वन मिनिट वन मिनिट अवे नटकट तुम यहां हो क्या मैं तुम आपना काम करो चलो मैंने का ना तुमारी मैडम की कोई बात नहीं सुनूंगा हैसा नहीं है सर मेरे पास एक मर्स सूपर इंटरस्टिंग परसनल मैंटर है क्या है बोलो मैं बताता हूँ लेकिन आप बेचेहन मत होना मतलो मेरा दिल बहुत है दूसरे के परसनल मैंटर से बला मुझे क्यों बेचेहन होगी सर आपके पीए को ट्रिपल बैट्रूम फ्लैक काम वाली को दस तोला सुना यह जो आपने उनसे प्रॉमिस किया हुआ है उ जैसे मुझे भी दूसरों से संबंधित परसनल मैंटर्स में बहुत इंट्रेस्ट इसलिए मैंने पता किया हमारे प्रोफेशनल मैंटर्स को अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो आपके परसनल मैंटर्स को आपकी फैमिली के साथ शेयर करना पड़ेगा अब भाभी जी हमार इसलिए इसलिए इस लड़के तो मुझे एक दब इंप्रेस कर दिया है इसलिए मैंने प्रामिस किया था कि अब आप यह नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा मतलब नहीं हो पाएगा अगर आप ऐसे कहेंगे अंकल तो कंपनी की से सच्वाथ का क्या होगा सरा सोचे मेरे लिए मेरी पोजिशन इंपोझेंट है झिंधा आओं बस आप 2 मिनट बहार इंदाजर सॉल्व करता हूं पूरके हां क्या है दादा गिरी है क्या आख्य चुणिट के था कश्रेजुश बास मुझे बात करनी यह और दो मिनट्राइब जोड़ दो उसे उससे इस ना तो जा जाओ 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 एक बार अपनी वाइफ को बूला सकते हैं सर अरे धर्मा कंपरी में इंवेस्ट करने के लिए उसी ने तो कहा था उससे तुम क्या बात करोगे ki अपी के मेडम अभी डी मॉनिटाइज़ाज़न के वक्त वह 100 करोड मनी को वाइट करने वाली बात इससे पता होगी क्या डी मॉनिटाइजेशन के वक्त आपने 100 करोड को वाइट किया था ला में बाप्रे वह एम यह वीर्भद्र के बेनाम आद्मी हम है यह मैटल लीक हो गया क्या एमले वीरभद्र जी के बेनाम सम्पत्य के मालिक मत्लब बैंक लॉकर में चुपाया हुए चालीस किलो के सोने के बार में भी बैंक के लॉकर में चालीस किलो चुपाया गया सो हुआ हुआ है है नहीं है जोड़ो इसे चलो बाहर जो यह साब है inまडके बार और में बार करें कैसे क्या क्या कि मैं इसे तुमने उसे क्या यह चाह यह सिन्हें यह सॉघविन एक बार कह दिया वह सौ भार क्या करनें के बराबर होता है हम हैं दूसरा भी माजा! वाट? जल्दी से टिफिन दे दो आफिस के लेट हो रहा है वैसे आज स्पेशल क्या है इडली बनाई बिटा अब मैं तुम्ने खाना खाया तुम्ने खाना खाया तुम बैठो अरे मैं कह रहा हूँ ना बैठो माँ कि अब मैं तुम्हें खिलाओंगा और वो भी अपने हाथों से क्यों बैठा यह हिसास तुझे पहली बार हुआ कि मुझसे पूछी मा पहले तुम्हाओ मा आगर अब पानी प्यों अब बस बेठा तेरे प्यार से ही मेरा पेड़ भर गया खाले मा तुम्हाओ ना पहले लेटों भी खाले तुम्हाओ ना मा यह क्या है अब इतरी अपने बेटे को अपने हाथों से खिला रही हो और मुझे प्लेट में दे रही हो शादी के तीस साल तक तो सिर्फ तुम्हारे बारे में ही सोचा कभी अपने बच्चों की बारे में सोचा इनी Top बाप मा को बाहर घुमा कर प्तकर कितना समय हो गया है कुछ समय पहले फिल्म दिखाने लेगे ता याद है कि नहीं फिल्म दिखाने घु सरू और इक Area के नहीं अब खुश से रखना मतलब जरूरत हैं पूरी करना नहीं इच्छा एं Aussi लख लीजिए दस हजार रूपए पर किस लिए मेरी तरफ से तोफा पापा ले जाए मां को बाहर ले जाए पूरी दुनिया दिखाईए उसके बाद देखना प्लेट में होने वाला दोसा आपके मूर तक कैसे पहुंचेगा सावित्री और तो को सप्राइज बहुत पसंद है कि रोज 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 उन इडियर्ट का टॉर्चर बढ़ता जा रहा है कम से कम आज मेरा भाई मुझे ड्रॉप कर देता हूं कियो ऐसे अचानक बैठना आज भाईया को क्या हो गया हुआ है कि अब पेड़ो सापने देख अपनी छोरी आ रही है यह वाई यह यह भाई इसी तरफ आ रहा है भाई ही हुँ भाई है क्या रहे शाने हीरो गिरी दिखाएगा तू नहीं भाई तो पर यहां पर क्यों आया रहे रदर्स वो मेरी एक लौती भेहन है रोज इसी रूट से कॉलेज जाती है डेली तुम लोग ऐसे कमेंट्स करोगे तो पैचारी कॉलेज जाने से डरेगी न मेरी दादी को इसे डॉक्टर या इंजिनियर बनते देखना है यही उसकी आखरी इच्छा है मेरे माता पिता की इच्छा है कि अगर यह अच्छे से पढ़ेगी तो इसे अच्छा जीवन साथ ही मिलेगा मेरी इच्छा है कि बहन को अच्छे से बढ़वा कर कोई अच्छी जाना है भाई हम ही कॉलेज जाने के लिए कोई रास्ता ढूंड लेंगे चलता हूँ है मीनु चलो बैठ जा बड़े हीरो की तरह अपनी गाली रोके थे मुझे लगाता कि उनको डार्टेंगे लेकिन बेशर्मों की तरह उनसे भीक पांग रहे थे क्यों उन गुंडों को मैं भगा भगा के मारूंगा यह एक्सपेट कर रही थी और एक बहन अपने भाई से इतना तो एक्सपेट कर ही सकती है ना कर सकती है उसमें गलत कुछ नहीं है पर मीनु अगर आज मैंने उनसे जगड़ा किया तो कल वो दुश्मनी निकालने के लिए तुम्हारे साथ कुछ उड़ा सीधा करेंगे तो मैं सहे नहीं पाऊंगा सॉरी भाईया मैंने आपको गलत समझा चला पीछे बैट जा अरे पहले अपने आसू पोच्छ गुड़ इवनिंग लेडिज एंड जेंटलमेन आज मैं बहुत ज्यादा खुश हूं क्योंकि मेरी सारी मेहनत सिद्धू ने की और क्रडिट में ले लू यह ठीक नहीं होगा यह बात टारी को बदाने ही होगी आप सब भी खुशी से भूले नहीं समाएंगे आपके डिजिजन सही होते हैं सर पार्टनर्स की बात करें तो हासिनी जिने उन्हें जो कन्विंज किया था वह बहुत ही बढ़िया था सर ऑफिस में इन्हें देखता हूं तो ऐसा लगता है कि मैं आपको देख रहा हूं यह वाराइट से दू आम वेरी हैपी बेटा नहीं कर रहे हैं यह क्या है यह तो टूमच हो गया देखो आपने टैलन्ट प्रूव करने के ऐसे मौके को छोड़ना नहीं चाहिए राओ जी पहली बार सर की आँखों में मैंने खुशी देखी एक एंप्लॉई कुछ भी हासिल करता है तो उसे एक मेंडल या फिर बोनस द रिंछी लोग कर दो कि आँ़स्यारे चिर राल है ज़स्ट इंट्ट बाओ ही आँ़स्बस थे मौके के फिस संधसे के लिए स्ञलिए हैं अदस्स स稀 मौक हैं तो इस इाँ जसे उक्वारे ऑने हासिसूच्ट पाव़ना न हैं टालि страх對對 नहीं दिल ज lights मैं दिका करता हैं त Poke यहाँ देट, गुद मॉर्निंग, हाई बेबी, गुद मॉर्निंग, सर सर, हमारा प्लान उटा पड़ गया है, अरे हुआ क्या बोलो ही, वो एंके गुरॉपलो ने अपने पार्टनर्स वापस ले लिये सर, ओ नो, हाँ, उन लोगों ने हमारे पार्टनर्स को भी अपनी देख लोगा मैसे, रिलाक्स डैट, लट मी अंडल इस, कहां है तू, हलो, हलो सिद्धू, हाँ कॉन, मैं हूं, मैं हूं सिद्धू, मैं हूं मतलाब, मैं हासनी, मैं आप अपने कैसे कॉल कर लिया, क्यों, मैं और बहली बार है ना मैंटम, इसलिए एक्सपेक्ट नहीं किया था, संधी है ना, क्या करे हो तुम, आज क्या तुम से मिलना पॉसिबल हो भाएगा, क्यों नहीं पॉसिबल होगा मैं, आप बस और कीजिए, पल भर में आपके सामने हाजीर हो जाऊंगा, उसकी कोई जरुएत नहीं है, मैं खुदी आ र करने के लिए जैगुवार यह बोल रहा है, बात करता है यह तुम, आप यार, क्या दिन आ गया, सिद्धु अब जैगुवार कार में बैठेगा, वह अभी वसकार में बैठ रहा है अभी से शादी के मंदप मत बिठा मर जाएगा टेंशन से लगता है पहली बार इतनी बड मैं फर्स्स ताइम ही है, है, मैं अहीं सोच रही थी, आप सोच नहीं रही है फिर भी फर्स्स ताइम ही है, वाव, मैं फेवरिट लिली फ्लावर्स, मैं, वो फ्लावर्स देखे आपने, लिली फ्लावर्स लगते हैं, मुझे बहुत पसंद है, मुझे भी बहुत पसंद है 165 आर्व ग्रेट पसंद्ध करों है ये मैं तो इसके पागल हूं बचपन में मैं खाने का निवाला चान को देखकर नहीं खाता था जोज माइकल सॉंग सुनने के बाद भाद है मेरे माँ कह दिथी हम दोनों की पसंद कितनी मिलती चूलती है न सिद्धू और तो और हमारे ड्रेस कलर्स भी How sweet, isn't it? रहने तो मैम हाँ, बहुत ही अमीर हो और मैं बहुत गरीब हमारी पसंद आपस में कैसे मिल सकती है पसंद ना पसंद से इसका कोई लिला देना नहीं है सिद्धू यह तो इंडिविज्वल पर डपेंड करता है क्या अमीर करीब क्या सिद्धू तुम भी ना है which one will do would be better smoked chicken Mexican pizza club sandwich and cappuccino मेरे मन को तुम किताब की तरह पढ़ रहे हो आपको इस तरह खुश देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है आपकी खुशी को मैं भी शेयर कर सकती हूँ क्या आप धर्मा जी की बेटी साशा है ना इस तुम्हारे लिए ही यहाई मुझे तुमसे पांच मिनिट परस्नल बात करनी है सिथू के साथ परस्नल बात मेरे सामने सिथू को टच कर रही है हमारी कंपनी का जी एम तुम्हें बनना है यह मेरा फैसला है यह मेरा कार्ड है नो नो टोंट टेक आट कार्ड से दू प्लीज शाम तक सोचने के बाद हां कह देना अके अलो मेडाम हम यह सिद्धू ऑफर्स और डिस्काउंट्स पर फिसलने वालों में से नहीं है मेरी ओफर को रिचेक्ट कर रहे हो जाओ यहां से देख लोगा इसे ओफर्स बहुत देखें हैं मेरी ओफर्स देखें हैं मेरी ओफर्स देखें हैं मेन मेडम समलके अरे बेटा इनको क्या हो गया कुछ नहीं हुआ पार्टी में दोगलास ज्यादा पी लिए मैडम का रूम का आए निखाता हूँ बेटा आज के जमाने में आप जैसे लोग भी है मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है वेसे ज़र तो सो गए है आप अंदर चलिए अरे घ बेटा अंदर आओ इलाओ इसे मुझे रेगए तो मुझे रेगए है सिदू डोंट लीव में सिफ तुम्हारी वजे सीम मैं कि नहीं दुनिया थेक आरे हूँ मुझे भी आप बहुत पसंदे मैडम बेटा आज कल आप जैसे इंसान भी होते हैं अरे भाई मुझे जाने दो आप चलो वो सो रही है बेटा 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 मैडम तो खाली पेट सो रही है वो बीच में उठ सती हैं कुछ खाने का इंतिजाम कर गे रखो बेटा आज कल आप कैसे इंसान भी होते हैं क्यों सता रहे हो मुझे तारीफों से भी जान निकल सकती है यह मैं पहली बार देख नहीं चलता हूं बेटा आज के समाले में आप जैसे इंसान होते हैं मुझे विश्वास नहीं होना बेटा तो मैटर घर तक पहुच गया है देखता हूं हलका हो गया जब देखो धोता ही रहता है अपना हाथ कुछ भी गंदा नहीं है यार हाथ धोले वाओ नाइस पोस्टर कैसे आऊ बहुत बढ़ी है अकर्थ प्रॉह मैं आर चैसे यो और थे चैस्टर तो ये क्य सबक्तर थन्ड़ एक भी गरम नहीं है तुलेट में जाके सूख कर लिया बस हो गया क्या हाथ नहीं दोना होता है क्या अब पानी क्यूं वेस्ट करना क्या अगर तेरी तरह सब सोचे कि हाथ और से पानी वेस्ट होता है तो क्या होगा पता है तुझे तुवादत है ना हाथ धो रहा है कि नहार है अरे अरे हाथ तो हाथ तो दो दे भाई कुछ भी गंदा नहीं मेरे हाथ में क्या है आपने जब तक सबक नहीं मिलता ना तब तक बास समझ में नहीं आती है अब यह टॉलेट के बास सिर्फ हाथ नहीं दोएगा बलकि नहां भी लेगा बहुत बनता था मैंने कहा था ना कूल शांत हो जाओ मेरी बास सुना कर भाई चल जाबें सब तेरी ही गलती है क्या कर रहा है वैसे नाइस सर्प्राइज है तुम्हारी कौन सी रो है तेरा कौन सा रो है हमारा भी भी है तुम्हारा सीट नंबर कौन सा है सीट तंबर 2324 हमारा भी 2324 है अब यह सकता है ऐसे हो गया सत्य नश नेक शो के लिए ट्राइब करो गल्फ्रेंड क्या मिली अपने दोस्तों को ही भूल गया यह दोस्तों की कदर नहीं ऐसे क्या रहा है कल तु भी ऐसे करेगा चल दो टिकट लेका रहा ते इसकी तो ऐसा लग रहा है कि फिल्म नहीं जाके नहा ले ना हट चुछ मजा रहा है शॉपिंग का है तो फिल्म दिखाने लिए फिल्म में 100 रपे में काम हो जाता है ना शिय और यार किरण के साथ जो फिल्म देखने आई थी वाही फिर से मासों के साथ देखने पड तक पहुंचने वाले तुम्हारे प्यार को ब्रेक अप तक कैसे ले जाती हूं देख ले ना मैं तोड़ा बाहर जाके आता हूं गुरु जी फर्स्ट टाइम तुम्हारा वर्दान मुझे श्राब की तरह लग रहा है जहाओ पर भी जाता हूं वाइफाइ फोजी नेटवर्क की तरह यह टॉर्चर क्या है सब गुरु जी रोमेंस करने के लिए तुम्हारे बॉस के बदले मैं कामा सकी हूं क्यों तुम्हारी रोमेंटिक लव स्टोरी रेस्टोरान पब और थेटर तक ही सिमित है या बेटरूम तक भी पहुंच गई है उसने अपना सब कुछ दे दिया गया बेवजा की फॉतू बातें कर रही हो लगता है बातों से बात नहीं बनने वाली यह सब क्या है पागल हो गई हो हां तुम्हारे पीछे पागल हो गई हूं तुम्हें जो आफिस का ओफर दिया था ना अभी तक खाले पड़ा है कॉल कर लेना ओके क्या हुआ है तुम्हें कुछ भी नहीं कुछ तो चुपा रहे हो सच सच बताओ आई लाव यू तुमसे ये बात सोने के लिए मैंने कितने दिन इंतजार किया है अगर इनकी जगे मैं और सिद्ध होते तो कितना अच्छा होता मैडम आप कुछ भी कहो यह प्रपोस करने का काम बहुत ही मुश्किल होता है मुश्किल है कहकर प्रपोस नहीं करोगे तो दिल की बात कैसे पता चलेगी अब ही पता चला जी वाट क्या पता चला प्रपोस कर मैं रात को अच्छे से प्रैक्टिस करके सुभा बता दूंगा अगर सुभे नहीं कहाना तो अब धमकी तो बिना बोले कैसे रह सकता हूं मैंडम बोलूंगा प्लीज प्लीज और तो अज़ें नफरत थी लेकिन पहली बार मुझे प्यार हो गया इतने सालों से मैंने प्रार्थना नहीं कि इसलिए मुझे सजा मत देना मेरा प्यार सफल हो जाए इसलिए आप भी मुझे आशिरवत दे दो इन्हें क्या हो गया दादी यह आज प्यार के पसंद आ गई है हाँ हाँ कल शाम को मैंने कहा था न कि तुम से कुछ कहना है और मेरे विचार लडकियों के प्रति कभी अच्छे नहीं थे ऐसे में पहली बार मेरी दुनिया में एक लडकी आ गई वो तुमीँ हो तुम्हारे साथ मिलकर घूमना मिलकर हसना इस वज़े से मुझे में नई फिलिंग्स पैदा हुई है इतना ही नहीं फरस्ट टाइम पब में आपका किस उस पल में ही मुझे आप से प्यार हो ग्या मैडम पोप में जो इसकी वजय से प्यार हुआ या फिर थीयटर में किस किया था उसकी वजय से ठीटर का वे सब टो मैंने की त। मेरे कुछ कहे बिना ही किस वाली बात सच नहीं है यह कहने पर ही मैं सुनने के लिए कुछ बहुत प्यार करता हूँ मुझे पता है तुम भे मूझ concealed सब्सक्राइब करती हो प्लीज मुझे समझो ली पहले से जांताँ अब तुझेरेक्टर प्रण पोगह पता चल गया मुझे समझने की कोशिश करो प्लीज हाओ सेनी प्लीज अधिक किया है अधिक कर दो पार किया यह तेरे जैसे थर्ड ग्रेड लोगेट के बाहरी होने चाहिए जिन्हें अपनी आवकात याद नहीं रहती हम तुझे सिर्फ ओफिस से बाहर नहीं निकाल रहे हैं बलकि तेरी बॉस की लाइफ से भी गट आउट देजाओ इसे चलो गेट बैक तो आउट गुरुजी मेरे हतों मुझे ही मरवा दिया आ राओ मैं मेरे हतों से आज तुमने मुझे ही मारा ओओ इस तरह शुरू हुई ये प्रेम कहानी खत्म हो जाएगी या एक नया मोड लेगी ये तो सिर्फ गुरुजी ही बता सकते हैं आए पुट्टे मेरी जिन्दगी में हल चल मचा कर यहां पर शांती से तपस्या कर रहे हो मैंने कहा था ना एक दिन तु मेरे पास वापस आएगा प्रेम का हैसास होने के बाद समझ में आया स्त्री की अहमियत गुरुजी कृपा करके इस श्राप को हटा दीजिए गुरुजी तुम दोनों के मन में एक दूसरे के लिए प्रेम दिख रहा है मुझे पर एक दूसरे का हैंकार बीच में दिख रहा है मैं अपने श्राप को हटा सकता हूँ पर तुम्हारे अंदर के प्यार को प्यार अब कैसा प्यार गुरुजी वो कब का खत्म हो गया है वो मुझसे प्यार करती है इस बात की उम्मीद भी चली गई अब से मेरी लाइफ में ये प्यार शादी नाम की अक्षरों के लिए जगे ही नहीं बची गुरुजी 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 मैं ऐसी रह जाऊंगा गुरुजी मैं मेरी तरह ही रहूंगा मुझे लड़कियां प्यार शादी ये सक कुछ भी नहीं चाहिए गुरुजी मैं हमेशा लड़कियों से नफरत करता रहूंगा श्राप अटाईये वरना मैं इसमें कूटके मर जाओंगा देखो बेटा तुम्हें लड़कियों को समझने के लिए मैंने श्राप दिया था ना कि अपनी जिन्दगी को बरबाद करने के लिए अब तुझे मैं श्राप से मुक्त करता हूँ पिटा आज मैं अमरनात की आत्रा पर जा रहा हूँ चालीस दिनों के बाद मैं तुम्हें फिर मिलूँगा शुभम बावतु ये सब मुझे क्यों बता रहे हैं बापरे ये गुरुजी मुझे वापस मुसीपत में तुन नहीं डाल रहे हैं गुरुजी मेरी एक इच्छा है जिन्देगे में फिर कभी आपसे मिलने की जरूत ना पड़े अगर हो सके तो फिर से मुझे वही शुराप एक बार दे दीजिए ठीक है बेटा तथास तू सिद्धू तू कम आई बेटा यह सब क्या है बोलो मा अरे सिद्धू तेरे लिए ना बहुत अच्छा पूंग निष्टा आया है यह देख फोटो दुबारा लड़के और शादी के बारे में बात करोगी तुम्हें अरे जाओ यह नहीं सुधरने वाला जाओ यह अब सुभा होने पर यह औरतों को टॉर्चर मेरे पास नहीं रहेगा गुरुजी आपको आपकी माया मुझे अपसे नहीं जाइए यह क्या मैं कहां हूं यह कोई नई जगा लग रही है कहीं मैं रात को किसी स्टार होटिल में आ गया क्या देखने पर यह होटिल की तरह नहीं लग रहा है कहां हूं मैं क्या है कोई मुझे पैचान भी नहीं रहा है यह तो रामु की तरह लग रहा है यह तो रामु की तरह मेम साब भादवान अब यह कौन सी नहीं मुझीवत है के बगवान मैं हासनी की बोड़ी में कैसे आ गया यहां पर इसकी बोड़ी में हूँ तो वाह मेरी बोड़ी में कौन है गुरुजी फिर से मुझे मुझे मुसीबत में डाल दिया कि अगया। I can't see anything these are not my specs वह वह देखा है? वह वह दो हम दो किसी ने किद्नाप नहीं कर लिया कहां पर नुम मैं? ओके, ओके लेट में चेक हुँ हुँ वह अगया गड जी इसका मोबाई पता नहीं कहां पर है यह रहा है मेरा ही नंबर डाइल करना पड़ेगा ना भागुआन भागुआन तुम्हारी आत्मा मुझ मेरी आत्मा तुम्मे यह क्या कोई बलाइक मैजिक है यह किया ना मैंने कुछ किया और ना ही करवाया वह हुआ यू कि और इस तरह इन दोनों के प्यार होने की वजह गुरू जी इनके प्यार के सफल होने की वजह भी बनना चाहते थे इसलिए सिद्धू के शरीर में हासनी और हासनी के शरीर में सिद्धू की आत्माएं बदलती देखते हैं इनकी प्रेम कहानी अब क्या मोड लेती है बोस आकर अब पता नहीं कौन सा बखेडा खड़ा करेंगी सूच के डर लग रहा है ए भगवान है यह क्याव है जाए तुम्हें मना किया थना उफिस में अने के लिए चलो है इए क्या थना तुम्हें यह खोड़ोधा लगद्धू यहां वाड़ी मैं मेरी इस लाए तूम कैसे वाट सब्सक्रियों सब्सक्राइग है और यह और नाउ टेल में ओकी वैसे यह सब की वज़े वह गुरुजी है वो टाविजी वट यह तो यह अन्दर क्यों आने दिया यह कैसा आदवी है जानते वे इसे अंदर आने देंगे तो हमारी इज़त रह जाएगी उसी बार में बात कर लही हूं आप बाहर बेट करेंगे प्लीज हासनी तुम्हारे भले के लिए बोल रहा हूं ऐसे नाकारों पर भरोसा मत करो पहले आप बाहर जाएंगे जाता हूं सिद्धू इस ओफिस में दुबारा तु कैसे आता है मैं देखता हूं देखता हूं कि अब बोलो कौन है वो गुरुजी हमारे सोल बदलने में उनका क्या संबंद है बताओ वैसे मुझे ऑफिस से बाहर निगाल देने के बाद मैं बहाँ क्या तुमने मुझसे प्यार किया था सच्छा प्यार तो मैंने तुम से किया था यकिन दिला कर मुझे धोका देने वाले तुम थे तुम्हें प्यार का मतलब भी पता है मुझे पता है अगर सच में तुम्हें पता होता तो मेरी जिन्दगी से तुम ऐसे खिलते नहीं असल मैं तुम मेरी जिन्दगी में आये है सुरी असे नी बस 40 दिन रुख जाएए क्या 40 दिन हां उसके बाद तुम्हारी बॉडी सही नहीं है तुम्हारी जिन्दगी से भी हमेशा के लिए मुझे पता है पर कुछ नहीं हो सकता क्योंकि वो कुरुची अब यहां नहीं है यह माले में चले गए है चालज तिर बाद ही लोटेंगे नो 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 प्लीज प्लीज समझने की कोशिश की तुमसे प्यांद करना मेरी गलती थी यह मुझे अभी पता चला यह मिलनτο की करना मेंया है। यह मिलनला में द्र Alsini ismaa गुरुची से नहीं चुझे मैं सिटाव हरसाो भात द्कितो ओडडिम तेरे बिना कहीं कंपनी बंद ना हो जाए इसलिए तेरा पैर पकर कर लिए इसकी बाते सुन वैसे यह बता अंदर मेडम के साथ मीटिंग हो रही थी आफ तुम दुनों के फाइटिंग चल रही थी शट आप यह चेंज हो गया वापस जॉइन करने के बाद यह तो बॉस के ग लाइफ में तुझे फिर से ओफिस में लेंगे मैंने सोचा ही नहीं था पर यार तुने सीन को इस तरह से घुमाया कि तु अपनी सीट पर फिर से वापस आया तु यार जीनियस है आप जाए यह से जाए मेरे पर गुस्सा हो रहा है इस बॉटी में और फॉटी डेस कैसे रहोंगी सोचकरी इरिटेट हो रही हुँ मैं और इस चीटर को मेरी सिंदगी से जाने वाले उस दिन तक इस बॉटी में अज़स करना ही होगा पर सबसे पहले इसका स्टाइल बदलना होगा रहा है अरे भाई तू आया है मुझे लगा कि अनकेजी आगए अरे नाचोरे नाचों आचो आचो और तुम मेरी सत आं रहा है आया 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 अला मजय करेंगा ना क्या लिए सिंदू तोला जल्दी आना चाहे था ना यह ड्रेस क्या है यह डान्स क्या है पूरे ऑफिस स्टाफ को औरकेस्ट्रा ट्रूप के रूप में बतल दिया है सब लोग पागल हो गए है असल में वह बाहु से यह बात भूल गई है क्या है सिद्दू हमारे बॉस को अगर कुछ कहा ना तो आफिस के लोगों को बुरा तुमने क्या सोचा था बिना मंदिर के वो एक देवी है और हम सब उनके भगता है यह सब एसा बरताफ क्यों कर रहे हैं इन पर किसी ने ब्लाक मैजिक कर दिया क्या अचानक सारे इंपलोईज भवंद है इसे खड़ा कियो यहां बैठ जा बैठ जा अरे बैठ जा रहे ओके मैडम बैठ जाता हूं तुछ से थोड़ी पर्सनल बात करेंगी अखिरकार मेरा वी दिन आ गया मतलब अच्छी दिन आ गया मेरे वह भी आपने कहा कि कुछ पर्सनल बात करनी है न सब कुछ बताऊंगा जो तुझे पता है सिफ उत्ता ही नहीं जो तुझे नहीं पता है वो भी पता करके मुझे बताना होगा यह बता सिद्धू की फैमिली कैसी है अरे आप सिद्धू की फैमिली की बारे में पूच रही है अब मैं क्या बताऊं बहुत अच्छी फैमिली मैडम का बना हुआ चार स्पेशल दोसा लेकर आना ओके डोसा तो क्या मैडम मैं कुछ भी ला सकता हूं आपके लिए आप जा सकता है ठीक है जाता हूं मैडम यह बात सिद्धु को पता नहीं चलने चाहिए ठीक है मैडम अरे मेरे भाई कैबिन से निकल के चेंबर में घुशने का तरह टाइम आ गया बॉस ने मुझ से अंदर क्या पूचा तुछ को पता है क्या पूचा तेरी फैमिली की डिटेल्स पूची वह पक्का तेरे प्यार में पागल है वर्क रबिश इसी चॉकिंग अरे मेरे शेर आख इसका डोसा लाने को बोला कहा कि किसी को बताना मत तू सुनकर खुश होगा इसलिए तुछ को मैंने बताया तूने मुझे मारा क्यूं स्टॉप इस नॉंसेंस फिर से अगर लव और रोमेंस कहा तो आइम कोई टो किल यू बढ़ाया इंगलिश बोलने वाला तेरी आसनी क्या बात कर रही हो अब मैंने क्या कर दिया क्या कर दिया मेरी जिंदेगी को डिस्टप कर रहे हो वैसे अगर तुम्हें तुम्हारी फैमिली के बारे में पता लगाना है तो मुझसे डिरेक्टली पूछ सकते थे ना ऐसे सब को चेंबर में बुला कर एंक्वारी कर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई पहले सोचा कि तुम्हें पूछ लूँ पर अगर तुम्हें पूछती तो पता नहीं तुम कैसे रियाट करते तो इसका मतलब तुम किसी को भी दोसा इडली चटनी सांबार लाने को कह रहे हो ऑफिस में सब को ऐसा लग रहा है कि हमारे बीच को में प्यार नहीं होगा ना खाने में भी प्यार होता है क्या हाउ सिली होता है वो आपकी समझ में नहीं आएगा एनाफ तुम्हें मेरी तकलीव को कैसे समझना चाहिए तुम्हें मेरे कंट्रोल में कैसे रखना चाहिए मुझे अच्छी तरह से पता है देखो मैं क्या करती ह पकड़ मुझे जल से शादी करनी है लड़की ढूंडो शादी करेगा क्या अरे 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 जल्दी से फॉन रख दे अरे क्या हुआ कुछ शादी करने के लिए कह रहा है लड़की दूने की बात कर रहा था सुनिए इस बार मैं ऐसा रिष्टा लाया हूँ कि आप सब की आत्मा प्रसंद्न हो जाएगी जल्दी दिखाएए ना रहे हम सब लुश है दिखाता हूँ दिखाता हूँ यह देखिए अरे देख तो कितनी सुन्दर है बेटा हो कर दू नौ यह देखिए अरे हां कर दें कितनी खुशुरत है हां देखो ना मुझे पसंद नहीं आई तो फिर यह देख ले देख ले लक्ष्मी जैसी लड़की है देखना है देखो ना जाओ तो आप अपने लिए देख लो शाद मुझे शरम आ रही है यह क्या यार तुने इस लड़की को शादी के लिए हां कैसे बोल दिया अब तुने इसकी शकल देखी है अब मेरी नजरों से देख यार तेरी निजर पे तो पथर पड़ गए तिरे पाँपडता हूँ यहां से चलते यार नाम की तरह है भारी भारी हो नाशना या गाना कुछ आता है तुमें इसमें कोई शक नहीं मेरी बहन बहुत अच्छा गाती है कौन सा गाना गाती हो बिटा सोने से पहले आती हूँ पता था मुझे आपको मेरी बेहन तो पसंद आ गई ना पसंद आई इसलिए तो इतनी दूर आए इसे देखने के लिए पूरा परिवार ब्रेक डांस करके धारती को हिला रहा है पापा जोर से मत बुली हमारे परिवार की चोटी सी कमजोरी है म्यूजिक सुनते ही हम आटमेटिकली नाचने लगते हैं गलत मचने होंगे तब तो क्या है ना कि हमारे लिए यह सब कुछ नया है ना घर आओगी तो आदत बदल जाएगी लड़की को लड़का पसंद आ गया है और लड़के को लड़की पसंद आ गया है तो हम सब मूरत की बात कर लें एक मिनेट रूकी मुझे इनसे कछ परसनल बात करनी है अब यह सिद्धू तेरा भाई तयार है अब देख सुनिये आप जब शर्माती है तो बहुत यह खुशुरत देती है आपको मुझ में क्या पसंद आया आपका वेट एक फूल से भी ज्यादा प्यारी लती हो मेरे रिष्टे की बाद चल रही थी ना इसलिए मैंने कुछ व अगर आपको पसंद दे तो दस क्या 20 किलो भारी हो जाओ आप जितना भारी होगी उतना मैं खुश हो जाओगा सच में तो फिर शादी कब करेंगे एक महिने बाद पहले प्यार फिर शादी क्या प्यार है दया मुझे शरम आ रही है प्यार करोगी तो शरम पूरी निकल जा अब हम चले अब हम चले मेरी एंजल मतलत तुमारी होने वाली बिल्कुल अरे भाई यह तो बहुत बड़ा शाक है यार तो अपनी स्कूटर से इतना बड़ा ट्रक कैसे कीचेगा यार अगर सोचोगे खीच नहीं पाओगे तो सब हो जंदार है लेकिन खीच नूगा ऐसा सोचो तो सब कुछ लाइ अगर किसी की शादी फिक्स हो जाए तो कॉंग्रेट्स ही कहते है न मतलब मेरी शादी मेरी पर्मिशन के बिना डिसिजन लेने वाली आप कौन होती है मुझे शादी के नाम से ही नफ्रत है और तुमने मेरी शादी दे कर दी लड़की को देखेंगे क्या है फोटो भी लायों क्या लड़की ही ले आयों हे गाजी रिवेंच इतने भारी साइज में प्लान करोगी यह मैंने नहीं सूचा था हासीरी मैं तो मरा सिद्धू पता नहीं क्यूं मुझे लड़की तुम्हारे लायक नहीं है वो हम दोनों देख लेंगे मेरा जानू मुझे लंच पे लेके जाने वाला है उसके लिए पहले परमिशन दे दू पस अगर आप कुछ गलत नहीं समझोगी तो मैं यू जाके आधे घंटे में आ जाना देखिए प्यार के अक्षर लिखने में फिर उसे पढ़ने में फिर परीक्षा देने में वक्त तो लगता है ना अगर लेट हुआ तो इंसे कुछ कहना नहीं यह मेरी रिक्वेस्ट नहीं और है चलिए ना जानू देखा यह फॉर्टी डेज मेरी बॉडी में होकर कोई भी फाइदा उठाने पर और कोई भी लिमिट क्रॉस करने पर हमारा यह रिष्टा शादी तक पहुंच जाएगा उतना ही नहीं फॉर्स नाइट भी फॉर्टी डेज के बाद वो भी तुमार है है हैंसम कहां से आ रहे हो पप से यह पार्क से मेरे साथ अफैर है इसके बावजूद भी तुमारी बॉस ने तुमें आफिस में रखा इसका मतलब कि तुमारा लव कावी स्ट्रॉंग है तुमारा लव कितना भी स्ट्रॉंग हो उसे कैसे वीक करना है और तुमें कैसे लॉक करना है साशा को अची तरह पता है इससे अपनी बास को छोड़ दो वर्ना स्टॉप यो बुश्ट सित्व तुम्हें जो ओफर दिया तो वो अभी तक खुला पड़ा है यू कैन कॉल में अनी टाइम ओके मिनु वट अपन तुम ऐसे रोकियो रही हो क्या करोगे आप पता करके जाकर फिर से अनकुंडों के पैर पक्रोंगे है ना उसन आपने उनका कॉलर पक्रा होता तो आज यह सब नहीं होता बैट जाओ गाडी पर जस्ट गट अन पाइक और शो में अभा जाओ अब जाओ तो अबने मेरी सिस्टर को किस ने चुआ मैंने चुआ अरे उसने नहीं वे मैंने चुआ कर दो कर दो लोगा है मैने बे अच्छा तो अपने बहन हो गई मेरे भाई को छोड़ता नहीं है इस पार मेरी बहन को छेड़ेगा तो मार के टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मार डालूंगा किसी को मारने से पहले उसका बैक्ग्राउंड चेक करना चाहिए कोई भी भाई अपनी बहन को टच करने वाले के बैक्ग्राउंड के बारे में नहीं सोचता लड़की को टच भी करेंगे मूड हुआ तो चुम्मा भी लेंगे ज्यादा अमन हुआ तो कहीं और ले जाएंगे उससे क्या कर लेगा तू हमारा भाई अरे बहुत अरे बहुत अरे उस तरह मत बोल इस कान में आके बहुत अरे उसने मुझे मारा तो तुम खड़ों के तमाशा देख रहे होगे बेवकूप जाके आप उसको एक चलक कर दो कैसे अशे फटबॉाल में मारते है आ बिलिगुल बेशेव आसे को भी मारा हो एक मर्द की बॉड़ी में देखी दस मर्दों को मारने में जो मसा है सौ सांडबैक्स को मारने पर भी नहीं मिलेगा चल दिखा देखा देखा अब जाकेत लाए यहां अब मोटो जाकेट लाए यहां आधि आवाज त्यारे अधिकल्य पुलिस भागे वागय क्यों रहे चाल पुलिस टेशन हां खलत चके पर हाथ लगा दिया भे तुने तू तो गया गोर क्या रहा है भे क्यों रहे है एड कॉंस्टेबल को मारेगा तू बहुत अकड है तेरे में उतारूंगा सारी अकड उतारूंगा तेरी तो रुक यार रुक सर इसमें मेरे भाया की कोई गलती नहीं है बहुत दिनों से वो लोग मुझे छेड रहे थे और गंदे कमेंट्स पास कर रहे थे आपने कंप्लेंट्स की पुलीस में डारेक्ट चाके कुंड़ा कर दी शुरू कर दी तुमारा भाई खुद को हीरो समझता क्या ऐसे घूर क्या रहा है तू ज्यादा खुश्यार बना तो रहें काउंटर कर दूंगा तेरा मैडम नमस्ते आप क्यूं आई मुझे बोलती थे मैं आजाता मैडम नहीं मैं सिद्धु जी के लिए आई हूं सिद्धु जी को येस मेरे बहुत करीबी है करीबी मतलब मैं सब छोड़ो यार मैडम सर ने गुश्य में आकर हमारे कॉंस्टेबल को थपड़ मार दिया विचारे को बहुत बुरा लगा सर से बोलो ना सॉरी बोल यहां कियो सॉरी बोल रही है मैं कॉंस्टेबल को मना लूंगा मैडम रहने दीजिए तुम रुको यार पड़े लो को बचाने के लिए इतना रिस्क लिया उसके लिए तैंकि सो मच ऑके पर फोन पर क्या कहा था मैं लॉयर को भेज ने के लिए कहा तो डारेक्ट पुलिस टेशन में आ जाओगे एनके की पेटी पुलिस स्टेशन में आई है पता चला तो मीडिया क्या लिखेगी जानते हो क किसी टेंशन में यहां आ गया ओके फिर से ऐसा मत करना चलो में नूँँ माजी यह अभी तक नहीं आई बहुत देर हो गई है पहले कभी इतना लेट नहीं आई कम से कम एक फोन तो करना चाहिए था इसे अरे आ रही होगी किसी फ्रेंड के घर चली गई होगी क्या पता सावित्री फिक्र मत करो देखो वो लगा गए ङें कहां गए थी तुम तुम्हारी इमाद कितने चिंटा कर रही थी कहां गए थी कम से कम एक फोन तो करना चाहिए था अरे तुझे पता है मुझे कितनी फिक्र हो रही थी हां क्या क्या हुआ दिखा यह चोट कैसी बैठ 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 गाओ कैसे हुआ है वहां ऐसे बुद्ध की तरह क्या खड़ी है कुछ तो बता क्या हुआ दादी वो मैं जब कॉलेज्ट से आ रही थी मेनो तुम अंदर जाओ प्लीज तुम्हारे शरीर पे कितना घाओ से लगा है कुछ नहीं हुआ है छोटा से घाओ है दादी मा कितना खून बह रहा है कि अधे बगवाल तुम ऐसे रो क्यों रही हो किया हुआ क्या हुआ क्या हुआ तेरे साथ बिटा मुझे बताना क्या हुआ यह चूट के से लगी तुझे मां फिक्र मत करो मा कुछ नहीं हुआ है मुझे तुमां मेशा जगड़े से दूर रहते थे ते तुम आज कल इतना बदल के से गए हूँ हुआ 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 है नमस्ते दादी जी कौन हो तुम बेटी सीधे स्वर्ग से आई हुई महालक्षमी जैसी लग रही हो कहीं आओ जाना था गलती से यहां आ गई क्या दादी जी सिध्धू है क्या सिध्धू कौन है बिटा औरे दादी लगता है मुझे जैगवर से उतरते हुए देखकर इनका दिमाग खराब हो गया है तब यह तुझे कितना पसंद करती होगी रहना दीजी न दा दीजी लो बेटी दोसा खाओ दोसा दोसा मां कंगी कहां पर है राइट सेट कबड में हमारे घर पर भी सेम प्लेस आप यहां कैसी हैं हाई मीनू सिध्धू को उसकी मां के हाथ का डोसा बहुत पसंद है पता नहीं आजकर क्यूँ पीजा बर्गर फ्राइस ये सब खाके खुद को बरबाद कर रहा है उन्हें ओफिस के लिए यह पार जाने तो नहीं क्या करें समझ नहीं क्या कर रहा है तुम मुझे पसंद हो तुम्हार मेरी घर पर आते हो यह ठीक नहीं है देखा जाए तो यह मेरा घर है ओके फाइन गोटू हल एई मेरी बात था सुनो यह क्या प्लीज प्लीज आप रोज रोज इतनी मैनत क्यों करती है माडम मुझे सिखा देंगी तो मैं साइन खुद ही कर लूगा और एक्टिंग बन करो वरना यह पैन तुम्हारे अंदर खुसा दूंगी अगर ऐसा करना होगा तो तुम्हें खुद की अंदर ही घुसना पड़ेगा बस उसी एक एड इसको 24 घंटे तुम्हारे चेमबर में क्या काम रहते हैं तुम्हें क्या काम है बात क्या है क्या चाहिए इस चेक पर साइन चाहिए तुम साइन करो अभी पॉसिबल नहीं है इसके साथ टाइम पास में बिजी हो ना शुटा मैं गट आउट आउट आइस से यह दो कौड़ी का आदमें मुझे गेट आउट बोल रहा और तुम खामोश हो नहीं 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 दूस्से नहीं हम दोनों को उसने पैदा किया उसे बात करूंगा मैं सिर्फ पास लाग नहीं जादाद में अपने हिस्से की मांग करूंगा मैं ओके तुझे देखता हूँ मै यह सब क्या है आपने उसे गेट आउट क्यों कह दिया अब घर जाकर तुम्हेरे पेदाजी से पता नहीं कितना जगड़ा करेगा डाडी मैंने कुछ बनाया है यह देखे गुलाब जामन डादा ची तुम बच्ची पर गुस्सा कर रहे हो ह क्ठ लेते तो दें हाँ हाथ पैला के बीक मांग लूँ अब अपनी बेटी से निग प्रत्साइं करने के लिए सौ बार उसके चेंबर में चक्र काटने पढ़ते हैं मुझे मुझे नहीं चाहिए मुझे मेरा हिस्सा दे तो मैं यहां से चला जाओंगा इन से पूछो जब तक हम बाहर नहीं जाएंगे ना हमारी अहमेद पता नहीं चले इसी बाते मत कीजिए सहाब का आपके अलावा भला कौन है मेरे अलावा उनका हर कोई है तू चुप रहे तुम्हें चेकी चाहिए ना अभी देती हूं तेरी दया की भीक मुझे नहीं चाहिए जायदाद में हिस्सा चाहिए देखो पैरेंस के जिंदा रहते बच्चे जब जायदाद में हिस्सा मांगते है तब उन्हें कितन अनापशना बातें कहता है क्या शरम नहीं आती तुम्हें शरम की बाद तुम तो मति करो अच्छा नहीं लगता तुम्हारे मुझे चेक इस घर में आना ही मेरी सबसे बड़ी गलती थी सबके सब मर जाओ कहीं जाकर सुनिये तू आजा चल भावी मेरी बात तो सुनिये चोड़ दो मुझे अगर मेरे मरने से तू दोनों खुश रह सकते हो तो ठीक है लेट मी डाइ बेटी लेट मी जाए नहीं समस्या क्रियेट हो जाती है कि यहां पर समस्या मेरी जिन्दगी ही है जिसके खत्म होने पर ही समस्या का समध्धान efारे हमेशा गलत होते हैं भाईया को बदले के जिम्मेदारी मेरी है घूर क्या रहा है खाएगा तू एच्छी अरे उस अम्रूत को खाने अब दो लिया होता भाई कितना गंदा आदमी है तू अब अब यह लग धोते हैं न हमें क्या करना है यार चाचा बता नहीं कहां का घूमना पड़ता है ऐसे रोज दोएंगे तो कैसे चलेगा खाने से पहले तुम लोगों को ही धो लेना चाहिए अब अब तक गया क्यों नह क्या क्यों है अबा अबा अल्या अल्या आची होग Ghost साथ रुपए किलो साथ रुपए? हाँ, साथ रुपए किलो हाँ, ले लो ताजा है कितना? बीस रुपए का एक है नहीं चाहिए हाँ, बीस का एक एक किलो साथ के हाँ, ले लो अवे, धोई बिना खाता ही क्यों है तू? डे वजय में बीमारी मोल लेता है लेकिन तू तू मेरी बात मानेगा ने? चला आईे सर, आईे क्या हुआ राओ जी? सब आप की राहा देख रहे हैं सर कंगरेस्टस यह सब क्या? झाच कैवह राओ जिया जा आप हमारी कंपरिंग नए और सियू पॉइंट हुए हैं मै और सियू यहाँ सर लुअ किससने का हासनी जी ने कहा उनके अंदर न यहाँ में सब्सक्राइब हाटे ह 맛있 G इस में कामपनी चुर बुलाया हां बयाना ध्यार से इस कम्पणी के एक नट तुमने मुझे भाईया बुलाया हां भाईया इस जनम में तुम भाईया कहोगी सोचा भी नहीं था सौरी भाईया मेरे आटिटूट की वज़े से आप बहुत परिशान हुए ना नहीं हसनी मैंने ही अपनी गलत आदोतों से तुम सब को दुख पहुचाया है आप अगर बदलेंगे तो सबसे पहले खुश होने वाले इंसान डारी होंगे हां पापा को एक पिता की तरह इज़त जिन्दगी में कभी नहीं दी मैंने इतने साल तक आपने जोने इज़त दी है CEO के तौर पर इस कंपनी को भी देंगे ना भाईया जरूर हासनी मुझे लगता था कि तुम मुझे नफरत करती हो लेकिन इतना प्यार करती हो मुझे आज पता चला मैं इतने दिनों से आपसे नफरत करती थी उसकी वज़े आपकी अच्छा काम किया है उतना ही नहीं कोई भी भाई अगर बहन ने प्यार से मांगा तो जान भी देदेगा चलता हूं थांक यू भाईया इसके अंदर बगलाव देख रहा हूं तो हमारे इनके जी की अच्छे दिन आ गये लगता है शुक्र है भगवान का मैं एक बहीने के बाद अपनी कार निकाल रहा हूं तायर को कुछ ना हो चत को कुछ ना हो बचा लेना भगवान जा बे एक यह है कभी टाइम पर नहीं आती हरे आओ ना क्या कर रही हो अंदर मा जी सापित्री अरे ये ऐसे कैसे किने गई है मागवान अरे क्या हो आ इसे देख जल्दी हां हां पिटल लेकर जाए इसको बेटा चल जल्दी कर उठा इसे कुछ नहीं होना चाहिए से दूसका द्यान रखना अरे मां कुछ नहीं होगा मैं हास्पिटल ले जा रहा हूं तुम्हें हालो हास्पिटल ले जा रहा हूं सिद्धू हार्ट एटक हालो हास्पिटल आओ बिल्दा देखो में इपगो को क्या हो गया अब कैसी है यह अगर इससे कुछ हो गया तो हम सब अनाथ हो जाएंगे अगर पांच मिनिट भी लीट हो जाता तो उनके बजने की चांसिस नहीं होते आप बहुत लग्की है कि अगर आफ़ा शुक्रिया वह तो वक्त पर सिद्धु घर पर था इसलिए मेरी बहु बच गई उसे तो ड्राइविंग भी नहीं आती कैसे कार चला कर यहां लेकर आया भगवान ही जाने हासिनी सिद्धु हासिनी मैं तुम्हें किस तरह थैंक्स कहूं समझ नहीं आ रहा मुझे क्योंकि मेरी माह मेरी जिन्दगी है अगर उने कोछ हो जाता तो तो मेरी भी चांद चले जाती है थायक्स आसनी पता है तुमने सर्फ मेरी ममा की सिंदगी नहीं बचाई मेरी सिंदेगी भी बचाई है क्या बच्चों के तरह बोल रहे हैं तुम्हें मुझे थैंक्स बोलने की जरूरत नहीं है सिद्धू मा तो सब के लिए माहीं होती है मैंने तुम्हारी मां को बचाया ऐसा मुझे नहीं लग रहा है अपनी मां को बचाया है ऐसा लग रहा है वह भावना को थांक्स कहें कर प्लीज मत मिटाओ यह मेरा फर्ज है इस तो के सिद्धिय अरे बाप रहे मेरी कार मेरी कार मेरी कार मेरी कार मेरी कार की तो वाट लगा दी तुने क्या किया मेरी कार के साथ तुने तेरी ये हालत में नहीं देख पाऊंगा तुने परवाज करदिया मुझा से तु परवाज कर दिया मेरी किम्तिकार का पोस्त मार्टम कर दिया तुने क्या कर दिया से तुने ऐ चलो अंधर चलो ना यह दिए लिए। मैं इपली। कोँछ। लिए रहाँ है कुछुँछुछुछुछुछुछुछुछुछुुछु रहाँ रहाँुछुछुछु अविक च्छलुछु यह दो वे विए ट्रवी चाछुछु दरौकोछु जबाए लिए लिए दाटर से अपाटमेंट लिया मैं वहाँ जरूर जाओंगा ओके मुझे दो यह लिए लिए दादाजी नहीं पगता है ना दादाजी से चूट गई सिद्धू आओ ना देख्या रहे हो आपकी तबीयत के सिए मुझे क्या होगा एक दम मस्त हूं अपने परिवार के होते हुए मुझे क्या होगा आपको ऐसा देखने पर मुझे बड़ी खुशी हो रही है थैंक यू सिद्धू ज़रा सुनो तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है ज़रा उपर आओ ओकी डैड़ी हम अभी आते हैं ठीक है विटा एनी प्रॉब्लम वो शाषा ने जो वीडियो निकाला था उसे हासनी को मैंने दिखाया था वो किस तुमने नहीं दिया था तुम्हारी कोई ग सुरी अर्भी जाकर मैं हासनी को सब कुछ बता देता हूं कि अरुकी अगर आपने उसे ये बात बता दी तो उसके लिए मैं अच्छा बन जाओगा पर आप उसकी नजरों में बुरे बन जाओगे वो मुझे पसंद नहीं होगा इसलिए ये बात आप किसी को भी मत बताना मैंने हमेशा तुम्हें गलत समझा सिद्धू बेवज़ा में आफिस में मैंने तुम्हारे उपर हाथ उठाया था मुझे माफ कर देना इस ओके ये बात अब यहीं पर भूल जाते हैं मैं मेरे मन में कुछ भी नहीं रखूँगा और आप भी मत रखना ओके बट आ हैफ क्या हुआ यहां पर क्यों रोग दिया है है हैंसम क्या पात है स्टाल काफे बदल दिया है अपना मेरे लिए एक बात कहूँ तुमसे तुम्हें किस करने से पहले मुझे हमेशा तुम पर हुस्सा आता था लेकिन जब से किस किया है न वो हुस्सा प्यार में बदल चुका है अब भी नहीं समझे लगता है एक और किस करना ही पड़ेगा और एक बार अगर सिद्धु के पास आई तो आइम गईंटो के लिए माइंड एक यो धर्मा की बेटी को मारा तुमने तुम्हारी लाइफ में रिस्क बढ़ गया है तैयार रहना फेस करने के लिए सिद्धु मेरी बॉड़ी में रहकर तुमने मेरी फैमिली को बदलने का सोचा तुम्हारे सच्चे प्यार को मैं आप जाकर समझी हूं हासनी तुम ऐसे अचानक क्यों चली गई ठीक है कल चालिसवा दिन है पता है न तुम्हें अच्छा यह क्या चालिसवा दिन है सुनकर तुम बहुत खुश हो जाओगी मुझे ऐसा लगा था पर क्या हो गया तुम्हें कल ही सबसे पहले हम जाकर गुरी जी से मिलेंगे ओके ओके सिद्धू सिद्धू मैं तुम्हें साशा की बात को लेकर अपने दिल में बहुत यह गलत बातें सोच ली इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है नहीं थांक सिद्धू मुझे समझने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया यू नो जो मेरे मन में है वो अभी मुझे बताने का मन कर रहा है तुम्हें पता है मैं भी वहीं बात के लिए दिजार कर रही थी मेरी तरह रात भर प्राक्टिस करके कहूंगा ऐसा मत कहना सिद्धू सिद्धू आए आए हाँ कोन है वह जिसने हमें किदा कियो कहां पर है वह यह सब क्ला हो रहे जगे का पता नहीं है पर प्लैं करके किड्नाप करने वाली जरूर वह धर मात की साचा यहगी यस पार up कiceless किया तुमने ने किद्में करवाया है मैंने बोला था ना पेले में चने करने वाली थी पर मुझे ही किनक्स कर लिया कौन हो तुम लोगाज आज मेरी शादी है तुम हो मैं हूँ जानू तुम्हानी गजनी मुझसे शादी करोगे ना क्या शादी नो नो क्यों क्या हुआ शौक लगा क्या मुझे सब पता था तुम इस से प्यार करती हो है ना रोमांज करना चाहती हो प्रेद चानु को मिठसे शीरने की कोशिच कर रही तुम्हारी आंखों के सामने मैं इन से शादि करूँ गी तुम देखती रहना है जुग जुग जूग क्या बात कही है प्लीज कर जी क्या हुआ हूँ पहले हमें यहां से एक जगा पर जाना होगा प्लीज इसे खोलो मुझ कहां पे है तुम्हारा गुरुजी औहां वाहा उस्तरी चलो चलो कि यह क्या हो गया गुरुजी इस तरह लेटी हुए हमारे गुरुजी अब नहीं रहे आज सुभाही वो पर लोग सिधार गए जिंदेगे में फिर से आप से मिलने की जरूतना पड़े ऐसा मुझे फिर से अब श्राप दे दीजिए गुरुजी प्लीज ठीक है लेटा हदfeld अगर को सच है कि यह को नीकालेगरे अरे गुरुजी पको बेटी रूँजाओ हमारे गुरुजी बहुरे किने से कहला ही हुगा तुम्हारी समस्यां का है तर प्र्दिक्शा करने संकर abis शंकरा हासनी!! मेरी बात था सुनो.. सब तुम्हारे कारणी हुआ है अब जिंदगी तुम्हारी बाड़ी में मैं और मेरी बाड़ी में तुम हो छी-छी resistant मुझसे ही नफत हो रही है आप पिक्रमत कीजिए ज़रूर हमें न कोई ने कोई रास्ता मिल जाएगा सारे रास्ते बंद होने के बाद और एक रास्ता खुलेगा इसके हम उम्मित कैसे करें बात वो नहीं है हासनी मेरी बात तो सुनो तो यह से मैं बहुत प्यार करता हूं हमारे सोल्सकर नहीं बदले तो क्या हुआ हम शादी कर लेंगे नहीं हो सकता है सब खत्म हो गया अब कैसे शादी पर पर मैंने यह सब जान बुझकर नहीं किया यह सब अंजाने में हो गया है और अब गुरुजी का इस तरह से पर एक बात बिल्कुल सच है कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूं है तुमने जान बुझकर किया हो या नहीं किया हो जो हो आँट ए एक रहो जा। एक रहार आशनी एक रहार रहार एक रहार है एक रहार है फिल्सेट कि रहार है रहेंग गपर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो नमस्ते दादी ची खुश रहो खुश रहो सुदु का है उपर है थांक्यू यही हमारे लड़के को ठीक रहा पर रख सकती है भट तुम्हारा श्राप हट गया है तुम्हारी बॉडी तुम्हें वापस मिल गई है अब जाकर अपनी डार्लिंग के साथ डूएट गाना गाओ उठो भट उठो और ना अच्छा सपना था सच हुआ होता थो कितना अच्छा होता है जो किया वह काफी है अब ओवर यह पीर करो चली से रेडी हो जाओ ना कि अवेट यह कैसे होगा यह क्यों चली से रही हो जाओ अब जीए और बागी सारी चीज़ देखा जाए तो तुम्हारी लड़की ही खुश नसीब है हमारे लड़के का नसीब तो बहुत अच्छा है अच्छा है जाए एक नंबर का गदा है कल तक शादी से नफरत करता था ताब उसका पलू नहीं छोड़ रहा है सिदू क्या हुआ है यह सब कैसे हुआ मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है हमारी आत्मा कैसे बदल गई अच्छा प्यार क्या होता है फैमिली की एहमियत क्या होती है इन चालेस तुनों में तुम्हारी बॉड़ी में रहकर ही मैंने समझा है और फाइनली सुबह उठते ही मेरी बाड़ी में मैं थी गुरू जी आई लाव यू जिस दिन इन दोनों ने एक दूसरे के मन को अच्छी तरह समझ कर मर्द और और औरत का भेद भाव किये बिना जिन्दगी भर मिलकर रहने के लिए सोचेंगे उसी दिन इनका शराप अपने आप ही हट जाएगा सर्वे जनाह सुखिनो भवन्तु शुभम कल्यान मस्तु अब एक गलत है यह औरत भूत नहीं होती है देवी होती है हमें जनन देने के लिए वो बहुत दर्द सहती है हमें प्यार देने के लिए हमारी गलतियों को सहती है अगर पापा ना हो तो मा उनकी कमी पूरी करती है पर जहां मा नहीं होती वहां पापा कुछ नहीं कर सकते एक औरत की तरहा मर्द कभी प्यार नहीं कर सकता वो अगर इस धर्ती पर पैदा ना होती तो प्यार का मतलब समझ में नहीं आता कोई भी मर्द प्यार करना एक औरत की गोद में ही सीखता है हम किसी के साथ भी खुशी से हस सकते हैं पर दिल खुलके रो सकते हैं उनी के गोद में, और किसी के भी नहीं, तुझे औरत के बारे में पता ही क्या है बे, जब तक औरत बनके पैदा ना हो, कोई भी मर्द एक औरत को पूरी तरह से समझी नहीं सकता, वो हमसे प्यार नहीं करती, इसलिए हम उस पर एसिड फेक रहे ह हैं, अत्याचार करके उन्हें हम मार रहे हैं, फिर भी हम पर भरोसा करके हमारे साथ ही जी कर, वो हमें जीना सिखाती है, हम किसी तरह उनका कर्ज नहीं चुका सकते हैं, कम से कम उसे रिस्पेक्ट तो दे ही सकते हैं, औरत को रिस्पेक्ट देने का मतलब हमें जनम देने व साथ याद रखिए औरत को नफरत से जीतने वाला नहीं प्यार से जीतने वाला ही असली मर्द होता है सौल्वेज गिव रिस्पेक्ट विमेन